हाई वीवर्स वेलकम बैक टो मैं चैनल फ्रेंस यह देखिए आज हम सीखेंगे यह बहुत ही सुन्दर सा निटिंग पैटर्न इस डिजाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं लेडी जाइड में लेडी जैकिट में लेडी शग में गल्स टॉप में बच्चों के स्वेट में शॉल में डाल सकते हैं तो दिखिए फ्रंट साइड से यह इस तरह से दिखता है और बैक साइड से यह इस तरह से दिखता है तो इस डिजाइन को बनाने के लिए जो सिच्छी चाहिए होंगे वो 6 के multiple से होंगे plus 2 फंदे एक्स्टा होंगे और यह जो design है total 6 रो का design है यह देखे यहाँ पर मैंने 20 फंदे लिए है 18 फंदे 6 के multiple से लिए है प्लस 2 फंदे एक्स्टा लिए है एस्टिच के लिए और base जैने के लिए 2 रो उल्ट उल्ट फंदों के साथ बुनकर निकाल लिए है तो चलिए बनाते है यह इसकी first row है और right side है ऐसे slip करेंगे repeat pattern start करेंगे 3 फंदे सीधे बुनलेंगे 1,2,3 चाई डालेंगे 3 फंदे सीधे 1,2,3 यह देखे हमारे एक pattern complete होगे मेरे तीन फंद ऐसमस हो एं Active 3 चाहे डाले तीन फंद सीथ है 33 फिर से पैरर такиеटें रिपीट करेंगे यह हमारा 6फंदों का पैठन है है यह दिखी है 123455 चाहे को ऐसे ही यह बार बार लिपीट करेंगे तीन फंदद सीथ है इसा मने बना लेंगे तीन फंदे सीधे 1, 2, 3, चाहिए डालेंगे तीन फंदे सीधे 1, 2, 3, सीधा बना लेंगे फ़र्स्ट रॉ कम्प्लीट हो गई है अब दिखे सेकिन रॉ है रॉंग साइड इस सारी रॉ को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कम्प्लीट करेंगे हर बार इसकी रॉंग साइड हम उल्टे-उल्टे फंदों के साथ ही बनाएंगे एस्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे खर रहा है और राइड साइड है ऐसे स्लिप करेंगे रिपीट पैटन स्टार्ट करेंगे एक फंदा सीधा बनेंगे अब आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे जाई डालेंगे, एक फंदा, सीधा, जाई डालेंगे, एक फंदा, ये दो फंदे ट्विस्ट करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, फिर देखे, एक फंदा सीधा बना लेंगे, ये देखे, हमारा एक पैटन कम्प्लीट हो गए, इसमें हमने, एक आगे की साट से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे जाई डालेंगे एक फंदा सीधा जाई डालेंगे दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा फिर से पैटन पीट करेंगे एक फंदा सीधा आगे की साट से दो एक फंदों का एक फंदा बनाएंगे जाई डालेंगे एक फंदा सीधा जाई डालेंगे दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे एक फंदा सीधा एस्टी सीधा बना लेंगे थर्ड रौ कम्प्लीट हो गई है फोर्थ रौ है रौंग साइन फिर से इस सारी रोग को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कम्प्लीट करेंगे एस्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे अब देखें फिफ्थ रोग है और राइट साइड है एस्टिच स्लिप करेंगे रपीट पैटन स्टाट करेंगे आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे फिर चाही डालेंगे एक फंदा स्लिप करेंगे के टूपी एक फंदा स्लिप करेंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे तो हम slip किया फंदा उपर से पास ओवर करेंगे this is mean K2P चाही डालेंगे दो फंदे slip करेंगे बैक लूप से दो फंदा का एक फंदा बनाएंगे यह देखे हमारा एक pattern complete होगे इसमें हमने दो फंदा का एक फंदा बनाया फिर चाही डाली एक फंदा slip किया दो फंदे सीधे बुने slip किया फंदा उपर से पास ओवर किया फिर चाही डाली दो फंदों का एक फंदा बनाया फिर से pattern repeat करेंगे तो दिखे आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे चाही डालेंगे एक फंदा स्लिप करेंगे दो फंदे सीधे 1, 2 स्लिप किया हुआ फंदा उपर से पास ओवर करेंगे जाई डालेंगे दो फंदे स्लिप करेंगे बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे फिर से आगे की साइड से दो फंदों का एक फंदा जाई डालेंगे, एक फंदा स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे, वन, टू, स्लिप किया फंदा उपर से पास ओवर करेंगे, जाई डालेंगे, दो फंदे स्लिप करेंगे, बैक लूप से दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे, एस्टे सीधा बना लेंगे, फिफ्थ रोग कम इस सारी रोग को उल्टे उल्टे फंदों के साथ बुनकर कम्प्लीट करेंगे एस्टिच भी उल्टा ही बना लेंगे यह देखिए शिक्स रोग कम्प्लीट हो गई है और हमारा पैटन भी कम्प्लीट हो गया है फिर से हम इसे फास्ट रोग से स्टार्ट करेंगे तो दिखिए कैसे करेंगे फास्ट राइट साइड ऐसे स्लिप करेंगे रिपीट पैटन स्टार्ट करेंगे तीन फंदे सीदे व two three जाई डालेंगे तीनफंदे सीधे one two three फिर से तीनफंदे सीधेator 1 two three जाई डालेंगे तीनफंसीधे one two three ऐस्टी सीधा बना लेंगे ये देखे फिर से हमारा पैटन फर्स टॉ से स्टार्ट हो गया है ये देखे ऐसे ही बार-बार हम इसकी 1, 2, 6 टोर पीट करते जाएंगे और ये पैटन बनकर इस तरह से दिखने लगेगा इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में अपलाए कर सकती है लेडी स्कार्डगिन में, रेडी जैकिट में लेडी शाग में, गर्ल्स टॉप में, बच्चों के सैटर में तो फ्रेंड आप भी से बनाएए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा